फ्रेंड्स, मैंने लिया है wheat flour वन डेढ़ सौ ग्राम, उसमें हम बीस ग्राम सूजी डालेंगे, रावा और दो ग्राम baking soda डालेंगे। गेहूं का आटा लिया है डेढ़ सौ ग्राम, उसमें दो ग्राम सोडा डाली, baking soda बीस ग्राम रावा डाला। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका आटा गूंद लेंगे। जैसे रोटी के लिए आटा गूंदते हैं, थोड़ा ना ज़्यादा नरम ना ज़्यादा सख्त, सही होना चाहिए आटा। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका आटा गूंद लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसका आटा लगा लिया है। अब हम इसे रेस्ट देंगे। इसका मैंने आटा ये देखें लगा लिया है। अब हम इसे ढक के 20 मिनट रेस्ट देंगे, आराम करने देंगे 20 मिनट। 20 मिनट आराम करने के बाद ये एक कप बेसन है, बेसन में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर बनाएं, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला, सेमिथिक batter बनाएं। ये बेसन है एक कप। तो ये देखें ये मैंने बना लिया बैटर, इस तरीके का होना चाहिए। अब एक हम ये लेंगे बर्तन और इसमें ये बूंदी बनाएंगे जिसमें सुराख हो, छन्नी से हम बेसन को गुजारेंगे और पास करेंगे और इसके हम बना लेंगे ये बूंदियाँ। तो ये मैं ये बूंदी हम पानी में डालेंगे बाद में। तो ये बूंदी सुनहरी रंग आने तक पका लें, उसके बाद निकालते जाएं, गोल्डन ब्राउन फ्राई करें। एक कप धनिया, एक कप पुदीना, तीन कप पानी लिया है मैंने, एक हरी मिर्च, नमक हस्बे जायका, half teaspoon black salt, half teaspoon cumin powder, half teaspoon red pepper, three cup water. तो ब्लेंडर में डालेंगे धनिया, पुदीना, पानी, काला नमक, जीरा पाउडर, लाल मिर्च, नमक और ये सब हरी मिर्च, ये सब डाल देंगे मसाले और पानी डालेंगे तीन कप। ये देखें धनिया पुदीना डाल दिया। तो ये तीन कप पानी डाल के इसको ब्लेंड कर देंगे। अब ये हरा पानी छान लें, ये देखें इसको छान लें। तो ये मैंने थान छान लिया। ये हमारा हरा पानी तैयार है। इसमें हम बाद में बूंदी डालेंगे जो हमने फ्राई की थी। अब हम इमली का पानी बना लेते हैं। तो उसके लिए हमें चाहे इसमें हरे पानी में नींबू का रस डालें एक टेबलस्पून। अब दो से तीन टेबलस्पून इमली का पल्प। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच काला नमक, सादा नमक और एक कप पानी। इन सबको मिला लेंगे। तो ये रहा हमारा इमली का पानी। आटा के छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे आटे के और हरे का हरे छोटे पेड़े को थोड़ा सा तेल में डुबोएंगे और फिर इसको रोल करेंगे। तो ये हमारी एक पूड़ी तैयार हो गई। इसी तरह हम सारी बनाते जाएंगे। थोड़ा सा तेल लगाते जाएं। संदली पे तेल था, बेलन पे भी तेल था, तो मैंने इस दफ़ा नहीं लगाया। तो पूड़ी ये तेल वाली हो गई।
इस तरह हम सारी बनाते जाएंगे और रखते जाएंगे प्लेट में। ये देखें, एक बड़ी लोई लें और उसको सूखा आटा लगा के बड़ी रोटी बेलें और फिर गिलास कटर से इसकी छोटी छोटी पुड़ियाँ काटें। तो ये मैं इसकी बड़ी रोटी बेल दी। अब गिलास से हम इसकी छोटी छोटी पुड़ियाँ काटेंगे इस तरीके से। ये देखें, मैंने छोटी छोटी पुड़ियाँ काट ली। अब हम तेल गरम है तो पहले हम एक एक पूड़ी डाल के देखते हैं कि ये फूल रही हैं कि नहीं। बाद में हम चार पांच साथ में डालेंगे, तो लास्ट तक देखें। मैंने बाद में चार पांच पूड़ियाँ साथ में डाली हैं। शुरुआत में मैंने एक एक पूड़ी फ्राई की है। पूड़ी डालें, उसके ऊपर तेल डालें और फिर उसको नीचे दबाएं तेल में, तो आपकी पूड़ी फूलती जाएगी। ये देखें, इस तरीके से इसके ऊपर तेल डालते जाएं और फिर तेल डालते जाएं इसके ऊपर और इसको नीचे दबाएं तेल में, तो आपकी हर एक पूड़ी फूलती जाएगी। तो इसी तरीके से मैंने सारी पूड़ियाँ बना ली हैं। ये देखें, इस तरीके से पूड़ी डालें, उसको नीचे ज़ोर से दबाएं और फिर थोड़ा सा प्रेशर दें या इसके ऊपर तेल डालें। जब ऊपर नीचे से तेल जाता है तो बीच में पूड़ी के बाफ बनती है, जिसकी वजह से पूड़ी फूलती है। और अगर आटा आपका थोड़ा नरम गीला होगा तो बाफ अच्छी बनेगी, उसमें मॉइस्चर होगा पूड़ी में, तो नीचे ऊपर तेल डालने की वजह से बाफ बनेगी और पूड़ी फूलने लगेगी। तो ये देखें, मैंने सारी पूड़ियाँ इसी तरीके से गोल्डन ब्राउन फ्राई कर ली हैं। डार्क ब्राउन फ्राई करेंगे तभी क्रिस्पी बनेगी, क्योंकि ये wheat flour की पुड़ियाँ हैं, तो इसे थोड़ा हमें डार्क ब्राउन फ्राई करना पड़ेगा। ये देखें, सारी पुड़ियाँ इस तरीके से गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लें। Golden brown. Thank you for watching. आलू का मसाला, उसमें आलू बॉयल किया, उसमें चाट मसाला डाला, काला नमक और सादा नमक डाल दिया। ये हरिया पानी, ये इमली का।